मुझे वेल्कम बैक तो माई चैनल और आज मैं एक पार्ती मेकप लुक क्रियेट कर रही हूं सो मेरे फेस पे जो भी मेकप था वो मैंने मेकप रुमूवर से रिमूव कर दिया है और बुरा फेस अभी क्लीन हो गया है और यहाँ पर मैंने लिप बाम लगा लिया है क्योंकि जब लिप्स्टिक लगाते हैं इस ट्राई हो जाता और यहां पर मैंने सीरम लगाया है गुड़ वाइप्स का से इंस्टेंटली ग्लो आ जाता है और यहां पर मैं प्राइमर लगा रही हूं मैल्यो का तरह के बाद मैंने मैबलीन का फांडेशन लिया है Fit Me foundation और उसे मैं अच्छे से अपने फेस पे डैडाप करके लगा लूगी फेस और नेक पे मैंने इस तरह से लगा लिया है अब इसे ब्रश आता है फांडेशन को कवर करने के लिए इस्पिट करने के लिए तो मैंने अच्छे से अपने चेहरे पे लगाया है ब्रश की मदद से बहुत ही अच्छे से लग जाता है इस ब्रश से एक पी जगह पे केकी सा नहीं लहता और कहीं पर भी ऐसा नहीं लहता ड्राइप पैचेस आ गए है और यह फांडेशन भी बहुत अच्छा है बहुत अच्छा कवरिस देता है बात मैं लगा रही हूं आई प्राइमर या आप कंसीलर कह लीजिए मैंने इसे आई प्राइमर लगाया हुआ है और यहां पर मैं अपने आईस के उपर एक ब्रेश की मदद से कंसीलर को अच्छे से स्प्रेट कर लोगी कंसीलर बहुत अच्छे से लग गया है और यह कंसीलर स्टिक क्वरकी का था यहां पर मैंने जो आईशेडो की पैलेट ली है न्यूट पैलेट है तो मैंने जो स्टार्टिंग किया है वो न्यूट से किया है इसमें थोड़ा सा डाक के डारकर सेट मैंने उपर लगाया है देन फिर उससे थोड़ा सा लाइटर शेड अपलाई किया है इसको बात मैं ब्ल नहीं हुए मुझे तो थोड़ा सा ठीक ट्याग लगा पहले कभी भी ट्राइ नहीं किया था इस तरह से आई लोक या मेकप मुझे ज्यादा करना नहीं आता था मैंने आप लोग लिए ट्राइ किया है प्लीज अगर पसंद आया तो प्लीज कमेंट सेक्षिन में कमेंट करके दरूर बताईएगा और यहांपर मैं विंग्स बनाने की कोशिश कर रही हूँ देखते हैं किस हद तक हो पाता है यह जो जिससे मैं विंक्स बना रही हूं यह मैंने ब्लैक जेल काजल लिया हुआ है इतना थिक तो आईशेडो नहीं आता है मैंने काजल के हल्प से विंक्स बनाए है ब्रेस की मदद से मैंने इसे बहुत अच्छा से समझ कर लिया अपनी आईस में अब यहां पर मैं फिर से जो आधे आईस पर मेरा क्रीस लाइन है वहां से कंसीलर लगा लिया मैंने कंसीलर मैंने इस्टिक कुर्की का पहले भी बताया है बहुत अच्छा कंसीलर है मैंने एक फ्लेट ब्रेस की मदद से अच्छे से लगा लिया और इस्टिक कंसीलर के उपर मैंने जो लूज वाला स्पाकल होता है जो आई और बहुत ज़्यादा फॉल हो रहा था इसमें इस्कीन पर बहुत ज़्यादा गिर रहा था लगाने के टाइम पर में भी मोटे की वज़े से होगा मैंने उसके उपर से ब्लैक आईशेडो थोड़ा सा इस्प्रेट करने की कोशिश की है कि वो अलग-अलग सा ना लगे और एक आँख में तो मेकब मेरा हो गया है यहाँ पर मैं आई-लाइनर लगा रही हूँ और यह जो आई-लाइनर है यह मैंने लगाया है मैलियो का बहुत ही अच्छा आई-लाइनर है लब इतने कम पैसे में मुझे बहुत अच्छा आई-लाइनर मिला है यह मैंने लोकल मार्केट से खरीदा था बट यह एमेजान में भी अविल्बल है तो आप लोग वहां से पर्चेस कर सकते हो वाटर प्रूफ है हटता नहीं है जब तक आप मेकप रुमोवर से नहीं अटाओगे और बहुत ही इसली अपलाई हो जाता है यहां पर मैं जेल काजल लगा रही हूं यह क्लैमे का है यह मैंने ऑनलाइन मंगाया था तो जितने ही प्रोडक्ट मैंने ऑनलाइन पर्चेस किया है या फिर ऑनलाइन मुझे लिंक अवेलबल मिल जाएंगे तो मैं सब आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी वहा है वाटप्रूफ है और मस्कारा लगा करके मेरा आई मेक अप हो गया है कंप्लीट फाइनली थोड़ा थोड़ा सा लुक अच्छा लग रहा है और जितना भी मेरे चेरे पर गिरा हुआ था वो मैंने ब्रस की हब से हटा दिया है और यहां पर मैं थोड़ा सा हाइलेटर लगाया है ज्यादा नहीं लगाया थोड़ा थोड़ा सा ही लगाया कि थोड़ा सा हाइलाइट हो जा चीक से लोस का एरिया मैंने यहां पर एक लिप लाइनर लिया है जिससे मैंने लिप्स्टिक को लगा लिया है उसके उपर से मैं लगाऊंगी लिप्स्टिक लिप्स्ट सुनीससे थोड़ा से ड्राइश न ओंट कर अंगे मेरा मेकप तो चुंपलीट हो गया है और यहाँ पर फिर एसटाइल बना रहे हूं लोग बोल रहेते हैं पूरा मेकप तो दिखा दिया और हैस्टाइल कैसे बनाई तो यहां पर मैं मांग टीका पहले सेट कर लेगें यहां पर क्लिप्स की हम से मांग टीका को सेट किया है और यह जो मैं उपर परफ लगा रही हूं यह मैंने ऑनलाइन ही ओडर किये थे कई इसमें पूरा मुझे मिला था है रेसेसरी मैंने अभी तक इसका रिव्यू शेयर नहीं किया है रिव्यू में जल्दी शेयर कर दूंगी और इसकी हेल्प से बहुत अच्छे से और बहुत इसली मेरा हैस्टाइल बन जाता है बहुत जल्दी बनता है फिर भी मुझे 10 मिनट ल इसमें थोड़े थोड़े बाल लेकर के इसको सिक्योर किया है पहले अब उपर से मैं बाकी के बालों को यसे लेकर के सिक्योर कर दूंगी यहां पर जो मैं पिन यूज कर रही हैं बॉबी पिन है जो छोटी वाली आती है और जो साइड में पार्ट बचा हुआ है मैं से बैक कॉमिंग करके तुरह सेट कर दूंगी ताकि वो भी बराबर पर ही आजाए इसका मैं अलग से वीडियो फुल बना करके सिर्फ हेस्टाइल और आई मेकप का डालूंगी तो आप वो भी चेक कर लीजेगा कि इतनी जल्दी जल्दी फास्वावर करके समझ नहीं आता है और अगर मैं फास्वावर नहीं करूंगी तो आप लोग वीडियो नहीं देखोगे क्योंकि वो 20-25 मिनिट का बनेगा इतना नमबा वीडियो जल्दी कोई नहीं देखता है फिर भी यह लंबा हो गया है यहाँ पर मैंने जो साइट के बाल थे देखें बहुत ही इसली मैंने ऐसे फोल्ड करके से लगा ली है पिन्स और अगर आप इसमें जो हैर स्प्रे होता है अगर वो डाल देंगे तो यह बहुत लॉंग लास्टिक रहेगा जल्दी खराब नहीं होगी है मैंने कोई भी स्ट्रेटनर या क्रिंपिंग मसीन अभी यूज नहीं करी है और आप चाहो तो आप आगे के बालों को जो मैं निकाले हैं रोल कर सकते हो this is my final look मुझे बहुत अच्छा लग रहा है आप लोग बताईएगा कैसा लग रहा है मुझे बहुत जादा अच्छा लगा बहुत जादा पसंद आया क्योंकि मैंने first time try किया था और मैंने black सारी पूरी पहनी है तो मैंने contrast में उसके साथ में green jewelry पेयर की है और बहुत अच्छा लगा green पहन कर black के साथ आप एक बार ट्राई करिएगा black के साथ green jewelry और मैंने जो open hair रखे तो उसका जुडा बना लिया है आप लोग भी एक बार जुडा ट्राई करिएगा और अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्रेस कर दीजिए like and share और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बगल में बेल हैकन दिया होगा उसे प्रेस कर दीजिएगा तार कि जो मैं न्यू वीडियो अपलोड करूं उसके नौटिफिकेशन आपको जल्दी से मिल जाए